प्रणाम बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, पूरे दिन के अंदर हम किसी ना किसी से बात करते हैं। जब दो लोग आपस में बात करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? संवाद कहते हैं। लेकिन यदि यह संवाद लिखने का कार्य करना पड़े तो उसे क्या कहेंगे? संवाद लेखन। इसकी परिभाषा क्या है? दो या दो से अधिक लोगों के बीच होने वाली बातचीत को लिखने की क्रिया को संवाद लेखन कहते हैं। अब संवाद लेखन लिखने के लिए क्या आवश्यक बिंदु हैं? सबसे पहले संवाद छोटे, रोचक तथा आकर्षक होने चाहिए। लंबी लंबी बातें कोई नहीं पढ़ना चाहता। संवाद की भाषा सरल एवं पात्रों के अनुरूप होनी चाहिए। संवाद में पात्रों द्वारा शिष्टाचार का पूरा ध्यान रखना चाहिए। आइए उदाहरण के लिए दिए गए एक संवाद को पढ़ लेते हैं। अध्यापक और छात्र के मध्य संवाद। छात्र, गुड मॉर्निंग सर। अध्यापक, गुड मॉर्निंग रजत, तुम कल स्कूल क्यों नहीं आए थे? छात्र, सर कल मेरा जन्मदिन था इसलिए स्कूल नहीं आ सका। अध्यापक, ठीक है, लेकिन तुम्हें यह बात पहले बताकर अवकाश ले लेना चाहिए था। छात्र, जी सर, लेकिन मुझे अपना जन्मदिन याद ही नहीं था। अध्यापक, फिर तुम्हें कैसे पता चला? छात्र, मेरी बड़ी बहन श्वेता ने मुझे इस बारे में बताया। अध्यापक, तब तो तुमसे अच्छी तुम्हारी बहन है जिसे अपने भाई का जन्मदिन याद रहा। छात्र, जी सर, मेरी बहन बहुत अच्छी है। अध्यापक, ठीक है, इसके बाद जब भी तुम्हें किसी काम से घर पर रुकना हो तो स्कूल में पहले अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र अवश्य दे देना। छात्र, जी सर, मैं आपकी बात का सदैव ध्यान रखूंगा। तो देखा बच्चों, आपने कितनी सरलता से और कितने स्पष्ट रूप से यह संवाद लिखा गया है। अन्य उदाहरण पढ़ना और इनका अभ्यास करना मत भूलिएगा। आज की कक्षा में आने के लिए धन्यवाद।